Hey guys how are you बहुत से ब्लॉग हो गए, बहुत सी चीज़ें हो गई। आज कुछ नया करके, कुछ इन्वेंशन करके देखते हैं। हमारे भांजे साहब जो अख्तर रज़ा साहब हैं, वो खटीमा से आए हैं तो बहुत दिन से कह रहे थे कि मामू मेरा भी एक ब्लॉग बनाओ, मुझे भी कुछ दिखाना है, मैं क्यूब के साथ बहुत अच्छा ट्रिक कर लेता हूँ। तो आज हमारे साथ हमारे अख्तर रज़ा साहब हैं, वो हमें क्यूब्स दिखाएँगे कि क्यूब को किस तरह से डिस्पर्स करके फिर उसे असेंबल करते हैं, कलर बनाते हैं, फ्लैग बना लेते हैं वो। तो देखते हैं, उनसे मिलते हैं। तो गाइज़ ये हैं अख्तर रज़ा साहब। हाय अख्तर।
Hi hi everyone.
तो गाइज़ ये है इनका क्यूब। आप देख सकते हैं कि इन्होंने सब तरफ से इसको ख़राब कर रखा है, मतलब जो कलर्स होते हैं उनको सब अलग अलग कर रखा है। अब ये इनकी सेटिंग सही करेंगे और दिखाएंगे हमको करके। So Akhtar, it's for you, now start. थोड़ा सा हाथ ऊपर करिए। हाँ, तो ये हमारे अख्तर रज़ा साहब अपने क्यूब के साथ अपनी सेटिंग्स को बिठाते हुए, कलर्स को एडजस्ट करते हुए किस तरह से वो सारे कलर्स को एक असेंबल वे में लेकर आएंगे और हमको करके दिखाएंगे कि किस तरह से ये होता है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये ऑरेंज के सारे पार्ट हैं, ब्लू हो गया, येलो है, ग्रीन है, वाइट है और रेड है। तो अख्तर, अब आप मुझे इंडियन फ्लैग बना के दिखाइए। थोड़ा सा हाथ ऊपर करिए, हाथ थोड़ा ऊपर करिए। Yes, Indian flag. So guys, Akhtar Raza ready हैं अपने उंगलियों के साथ फ्लैग बना करके हमको दिखाएंगे और कैसे होता है ये फ्लैग, कैसे बनता है, ये इनसे ही सीखेंगे और जानेंगे। तो पहले तो इनका फ्लैग बन के तैयार हो जाए, फिर हमें ये शो करेंगे। लगे हुए हैं, माइंड सेट कर रहे हैं कि किस तरह से कोई चीज़ सेटिंग हो, किस तरह से फ्लैग वे में आए और हमको वो दिखा सकें। तो I think near about complete होता हुआ वो लगे हुए हैं अपने ब्लॉक्स के साथ। बने रहिए, देखते रहिए, जल्दी ही कंप्लीट करेंगे वो अपने इस ब्लॉग को। बड़ी मेहनत से। आप चेहरा देखिए, शिद्दत से लगे हुए हैं। अपना चेहरा देखिए कितना गमगीन गंभीर होता जा रहा है। सेटिंग नहीं बन पा रही है किस तरह से फ्लैग आए हमारा, और लगता है कि कुछ कुछ बन के तैयार हो रहा है, लगे हुए हैं। तो ये अख्तर हमारे बना रहे हैं अपने ब्लॉक्स को। देखिए कैसे बन के जल्दी से तैयार होता है। वो हमें शो करते हैं कि इंडियन फ्लैग के लिए क्या है क्या नहीं है। ये देखिए उनकी उंगलियों का जादू चल रहा है उनके क्यूब के ऊपर, और जल्दी इंडियन फ्लैग हमारी नज़रों के सामने होगा। पूरी शिद्दत से लगे हुए हैं, बड़ी मेहनत से लगे हुए हैं कि जल्दी बना कर दिखा पाएँ।
लगभग लगभग लगता है कंप्लीट हो गया। अख्तर, कितना टाइम लगेगा? व्यूवर्स इंतज़ार कर रहे हैं। तो गाइस ये तैयार हो गया हमारा इंडियन फ्लैग। तो इस नन्हे हाथों ने कर दिखाया। ये ऑरेंज, वाइट, बीच में हमारा जो सर्कल है और नीचे green. So Akhtar, thank you for your cooperation and this is the cube and this is the flag made by Akhtar. So guys बने रहिए हमारे चैनल पे, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए। Thank you Akhtar, bye Akhtar.
Bye.